Hello everyone, welcome back Gtech poly. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे एंड अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो एक बार कमेंट करके बेटा सभी लोग बताएंगे कि ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है आप सभी को। गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। फटाफट बताएंगे एक बार कमेंट करके बेटा, ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है। और आज तो हम नया एक चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, चैप्टर नंबर सिक्स, जिसमें हम डोर के बारे में, विंडो के बारे में और वेंटिलेशंस, बहुत इंपॉर्टेंट है डेली लाइफ में भी बेटा, और आपके एग्जाम के ओरिएंटेड भी ये चैप्टर्स है। तो बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, एक एक चीज के बारे में जानेंगे और ये भी देखेंगे कि जितने भी टाइप्स के हमारे डोर होते हैं, विंडो होते हैं, वो किस तरह दिखने में होते हैं। मैं पूरा थ्री डी आप लोगों के लिए हर एक चीज का मैं फिगर भी लेके आया हूं, तो यहाँ पे डरने की जरूरत नहीं है। आपको मैं दिखाऊं तो यहाँ पे मैं हर एक चीज का यहाँ पे फिगर भी सारा लेके आया हूं आप लोगों के लिए, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं कि मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे फिगर भी लेके आया हूं, ठीक है। तो ये डरना नहीं है कि सर आप, ठीक है, तो यहाँ पे डरने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हर एक चीज अच्छे अच्छे तरीके से समझ में आने वाला है। तो एक बार फटाफट कमेंट करेंगे बेटा, आप लोगों की पढ़ाई लिखाई ठीक ठाक चल रही होगी, मैं ये मान रहा हूं, और आप लोग अच्छे भी होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। आज हम का ये जो लेक्चर्स होने वाला है, ये चैप्टर हम नया स्टार्ट कर रहे हैं, चैप्टर नंबर सिक्स, यानी इसका हम पार्ट वन यहाँ पे बात करेंगे आज। Door, window and ventilations, door के बारे में पढ़ेंगे, डोर क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के टर्म के बारे में पढ़ेंगे, type of door and window के बारे में पढ़ेंगे, फिर टाइप्स ऑफ वेंटिलेशंस के बारे में यहाँ पे हम बात करने वाले हैं। तो फटाफट सबसे पहले बात करते हैं, तो हम स्टार्ट करते हैं किससे, सिलेबस से, ठीक है। तो सिलेबस देखते हैं। सिलेबस में बेटा अगर बात करें यहाँ पे सिलेबस की, तो हमें क्या पढ़ना है, ठीक है ना। सबसे पहले तो यही जानना जरूरी हो जाता है कि हमें पढ़ना क्या है और छोड़ना क्या है। देखिए अगर बात करें डोर की, विंडो की और वेंटिलेटर की, ठीक है, तो हम इनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर बात करें सिलेबस की, तो glossary of term with neat sketch, यानी यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के टर्म के बारे में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। टर्म का मतलब क्या है कि सर हमारा रेल क्या होता है, स्ट्रिंग क्या होते हैं, इसके बाद सील क्या होता है, टॉप सील क्या होता है, हेड क्या होता है, रेल क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के हमारे क्या होते हैं, फ्रेम क्या होता है, इनके बारे में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, एक एक चीज के बारे में समझेंगे बेटा। civilengineering में हमारे डोर और विंडो और वेंटिलेशन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म होते हैं इसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे, जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इंपॉर्टेंट है और आपके सेमेस्टर एग्जाम के लिए तो है ही इंपॉर्टेंट, तो दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे दूसरा हम यहाँ पे क्लासिफिकेशन करने वाले हैं मटेरियल के आधार पे, यानी वुड, मेटल के आधार पे, प्लास्टिक के आधार पे और उनके स्टेबिलिटी के आधार पे डिफरेंट सिचुएशंस में, यानी डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में हम डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल का दरवाजा प्रयोग करते हैं, अपने आवश्यकता अनुसार हम खिड़की प्रयोग करते हैं, ठीक है, अपने आवश्यकता अनुसार डिफरेंट मटेरियल का हम वेंटिलेटर को यहाँ पे यूज करते हैं अपने घरों में। तो इसके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं इस पार्टिकुलर चैप्टर में। इसके बाद अगर बात करें डिफरेंट टाइप्स के डोर के बारे में पढ़ेंगे, पैनल डोर क्या होती है, फ्लश डोर क्या होती है, ग्लेज डोर क्या होती है, रोलिंग शटर क्या होता है, स्टील डोर क्या होते हैं, स्लाइडिंग डोर क्या होते हैं, प्लास्टिक डोर क्या होते हैं और एल्युमिनियम डोर क्या होते हैं। इन सारी चीजों के बारे में बेटा हम वन बाय वन यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। बहुत सारे टाइप्स के दरवाजे के बारे में, खिड़की के बारे में और वेंटिलेटर के बारे में हम यहाँ पे बहुत विस्तार से पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद अगर डोर के बाद अगर हम बात करें तो विंडो में panel window, glaze window, ventilator, sky light window, lowered shutter, plastic and aluminium window के बारे में बात करेंगे। फिर यहाँ पे door and window frame material के आधार पे, सेक्शंस के आधार पे, फिक्सचर्स के आधार पे और फास्टेनर्स क्या होते हैं डिफरेंट टाइप्स के, होल्ड फास्ट क्या होते हैं, इन सारे टर्म के बारे में हम इस पार्टिकुलर चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं बहुत अच्छे तरीके से विथ इमेज। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले बेसिक जो टर्म आता है बेटा हमारा आता है कि डोर क्या होता है, दरवाजा। दरवाजा आप लोग सभी लोगों के घर में होगा, आप जहां पे भी होंगे, हॉस्टल में होंगे, कहीं ना कहीं दरवाजा आपको दिख जाएगा, ठीक है। दरवाजा का बेसिक पर्पज क्या है, अगर दरवाजा ना लगाएं तो क्या होगा, ठीक है। तो आप कहोगे कि सर दरवाजा क्या है, एक तरह से प्राइवेसी का काम करता है, ठीक है। अगर हम सामान वगैरह कीमती रखे हैं तो उसको प्रोटेक्ट करता है, बाहरी क्या है धूल से, डस्ट से, इन सारी चीजों से भी बचाता है। इसके अलावा हम क्या करते हैं, डिफरेंट टाइप्स के बहुत सारे रीजन होते हैं दरवाजे के, ठीक है। तो हम बात करते हैं यहाँ पे, सत्येंद्र प्रजापति पेपर कब से चालू होगा बेटा, पहले पढ़ तो लो, कुछ आएगा जाएगा तभी तो लिखोगे एग्जाम में, पढ़ लिख लो उसके बाद फिर एग्जाम के बारे में सोचना, ठीक है। देखिए दरवाजे, डोर के बारे में अगर हम बात करें, ठीक है ना, तो हमने कहा कि कमरों में प्रवेश के लिए के लिए इसकी दीवारों में दरवाजे लगाए जाते हैं। हमने क्या कहा कि प्रवेश के लिए जो हमारी वॉल होते हैं ना, उसमें क्या लगाया जाता है, दरवाजा को लगाया जाता है। प्रत्येक कमरे में एक दरवाजा होना आवश्यक है। कमरे के आकार व उपयोगिता के अनुसार एक कमरे में एक से अधिक दरवाजे हो सकते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि कई कई रूम होते हैं, उसमें दो दो तीन तीन क्या होते हैं, दरवाजे लगे होते हैं। इस दृष्टि से इसके माप भी निर्धारित किए जाते हैं, यानी जो दरवाजे की साइज होती है ये डिपेंड करती है। हम ये नहीं कह सकते कि जो स्टैंडर्ड जो हमारी दरवाजे की साइज है वो हर एक जगह एक ही यूज होगी। जो नॉर्मली आप लोग कमेंट करके कोई बताएगा कि दरवाजे की साइज कितनी होती है, ठीक है, तो जो दरवाजे की साइज होती है डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस के लिए, डिफरेंट डिफरेंट कमरे के या हॉल के जो साइज है हमारा कमरा, उसके लिए ये क्या होता है, वेरी करता चला जाता है, ठीक है। तो जैसे किचन में, बाथरूम में हम कुछ और साइज यूज करेंगे क्योंकि वहां पे साइज कम हो जाता है हमारे बाथरूम का रूम की अपेक्षा। अब बड़ा हॉल है तो वहां पे क्या करते हैं, बड़ा हम यहाँ पे दरवाजा यूज करते हैं। तो यहाँ पे कहने का सेंस ये है, ठीक है ना, यहाँ पे कहने का सेंस ये है कि इसकी उपयोगिता के आधार पर डिफरेंट टाइप्स के माप को निर्धारित किया गया है, मेजरमेंट को, साइज को। दरवाजा बंद करने पर जहां प्राइवेसी व सुरक्षा मिलती है, वहां खुले होने पर प्रकाश व वायु का भी वायु का भी संचरण यानी आदान प्रदान होता रहता है, ठीक है। जब आप दरवाजा को बंद कर देते हैं तो क्या होता है, प्राइवेसी हो जाती है, मतलब प्राइवेसी मिल जाती है। जब आप दरवाजा को खोल देते हैं तो बाहर की फ्रेश हवा भी आपके रूम में आ जाती है, आदान प्रदान होता रहता है, ठीक है। तो ये क्या है, हमारा बेसिक था कि दरवाजा क्या होता है, ठीक है ना, कैसे हम इसको डिफाइन करेंगे, समझते हैं। हमने क्या कहा कि टू इंटर द रूम, यानी रूम में इंटर होने के लिए door are fitted in its wall, it is necessary to have a door in every room, मतलब हर रूम में दरवाजा नेसेसरी है। According to the size and utility, उपयोगिता के आधार पर रूम को, रूम में more than one door is install in a room, यानी एक रूम में एक से ज्यादा, या फिर यहाँ पे हम बात करें कई, अ, हमारे दरवाजे हो सकते हैं। And their measurements are also determined from this point of view. While closing the door provides privacy, जब हम करते हैं तो प्राइवेसी मिलती है, दरवाजे को बंद करते हैं तो, एंड सिक्योरिटी मिलती है, और जब हम इसको ओपन कर देते हैं दरवाजे को तो लाइट मिलती है and sunlight also get transmitted. ठीक है बेटा, तो ये बेसिक हम लोगों ने यहाँ पे बात किया किसके बारे में, डोर के बारे में। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे डोर की अगर हम बात करें तो डोर में डिफरेंट टाइप्स के क्या होते हैं, टर्म यूज किए जाते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के टर्म का मतलब ये है कि सर जो दरवाजा होता है वो तो हम देखे हैं, इसमें कोई बड़ी चीज नहीं है, बचपन से देखते आ रहे हैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि सर इस, इस चीज वाले इस जो छोटे-छोटे भाग हैं उसको क्या कहा जाता है, क्योंकि सिविल इंजीनियर्स को बिल्डिंग को वो तो देखा हुआ सब कोई है, लेकिन सिविल इंजीनियर्स क्या बताता है पार्टिकुलर उसका एक साइंटिफिकली या एक इंजीनियरिंग टर्म्स को वो उससे बताता है। ठीक है ना, जैसे अगर बात करिए दरवाजा है तो आप किसी को ये बताएँगे कि ये वाला जो पार्ट है, अगर आप इंजीनियर हैं, सिविल इंजीनियर हैं, तो आप कैसे बताएँगे, कहेंगे कि ये वाला जो भाग देख रहे हो ना, ये वाला दरवाजे का ये जो ऊपर वाला ये वाला भाग है, इसको हम टॉप रेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, कहोगे आप कि इसको हम टॉप रेल बोलते हैं, और यही वाला पार्ट अगर नीचे है, यानी अगर ये वाला, ये वाला अगर पार्ट यहाँ पे है तो इसी को हम क्या कहते हैं, इस वाले पार्ट को हम बॉटम रेल के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो सिविल इंजीनियर्स कुछ अलग बताएगा ना, घिसा पिटा तो बताएगा नहीं कि ये दरवाजा है बाकी मुझे कुछ नहीं पता। आपको एक एक टर्म के बारे में जानना बहुत जरूरी हो जाता है। ठीक है, तो हमने क्या कहा कि पहला वाला ये है, क्या है, इस ये वाला जो भाग होता है इसको हम क्या कह रहे हैं, इसको हम कहते हैं टॉप रेल, और यही अगर बॉटम में है तो हम इसको क्या कहते हैं, बॉटम रेल के नाम से जानते हैं। ठीक है ना, अब अगर बात करें इसके बाद, अब देखिए डोर में ये वाला जो क्या है, ध्यान से समझेंगे बेटा, एक एक चीज के बारे में अच्छे से समझेंगे, ये एग्जाम में आपके इंपॉर्टेंट है। अब देखिए ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, ये वाला है ना, ये बीच बीच में देखिए अगर बात करें यहाँ पे इस पैनल, ध्यान से समझेंगे बेटा, ये देखिए ये वाला जो है ना डिजाइनिंग, जो डिजाइनिंग दी गई है ये वाला, इसको हम क्या कहते हैं, पैनल कहते हैं। ठीक है ना, तो देखिए इस पैनल और इस पैनल के बीच में ये क्या है, हॉरिजॉन्टल, ये थोड़ा सा स्पेस है ना ये वाला, इसको हम क्या कहते हैं, क्रॉस रेल के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं सर, क्रॉस रेल के नाम से जानते हैं। फिर हमने कहा कि ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला, ये वाला, ये सारे के सारे पैनल होते हैं। इनको हम इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे जितने भी येलो वाले हैं इनको हम क्या कहते हैं, ये जो हमने मार्क किया हुआ है इनको पैनल कहते हैं सर। मुझे आज पता चला कि सर ये, ये सारे जो होते हैं, ये जो उभरे हुए थोड़े होते हैं, डिजाइनिंग बनी होती है दरवाजे पे, इनको हम पैनल के नाम से जानते हैं। ये जो ऊपर वाला, अगर हम बात करें, ये जो ऊपर वाला सर आप बता रहे हैं ये वाला भाग, इसको टॉप रेल कहते हैं। और अगर यही नीचे वाला भाग होगा तो इसी को हम क्या कहते हैं, बॉटम रेल के नाम से जानते हैं। ठीक है सर, ये तो हम जान गए। अब आप मुझे ये बताइए, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि लॉक वाला क्या है, सेटअप है, जहां पे हम कुंडी को बंद करते हैं, दरवाजा को बंद करते हैं, ठीक है ना। इसके बाद अब देखिए जो हमारा हॉरिजॉन्टल ये वाला स्पेस है, ध्यान से समझेंगे, ये वाला हॉरिजॉन्टल ये, ठीक है ना, इसको हम क्या कह रहे हैं सर, क्रॉस रेल कह रहे हैं। लेकिन यहां पे अगर आप देखेंगे तो वर्टिकल भी तो है, यहां से अगर आप देखेंगे तो ये वर्टिकल स्पेस भी तो है ये, ठीक है ना। ये जो वर्टिकल स्पेस है, ध्यान से समझेंगे बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। हमने क्या कहा कि ये जो आप वर्टिकल स्पेस देख रहे हैं ना यहाँ पे, ये वाला, इसको हम क्या कहते हैं, इसको मूलन के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है, ये वाला पहला मूलन, यानी यहाँ पे इतना है तो इसको पहला मूलन, यहाँ पे है दूसरा, तीसरा, इस तरीके से हम इसको, यानी ये civilengineering में डिफरेंट टाइप्स के टर्म यूज किए जाते हैं हमारे दरवाजे के लिए। उस दरवाजों में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के टर्म के बारे में बात कर रहे हैं। तो पहला क्रॉस रेल किसको कहते हैं सर, ये जो हॉरिजॉन्टल हमारा स्पेस है ना, इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को क्रॉस रेल कहते हैं। और ये जो वर्टिकल, अगर ये स्पेस वर्टिकल हो जाएगा तो इसको हम मुलन के नाम से जानते हैं, ठीक है। टॉप, अगर ये स्पेस की अगर हम बात करें तो सर इसको हम टॉप रेल के नाम से जानते हैं। और अगर यही स्पेस सेम यहाँ पे बॉटम में रहेगा तो इसी को हम बॉटम रेल के नाम से जानते हैं। और जो दीवार में ये जो डिजाइनिंग करके ये बाहर निकाला गया है ना, ये वाला पोर्शन, ये वाला, इसको सर हम किसके नाम से जानते हैं, पैनल के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो बेसिक आपको यहाँ पे कंफर्म हो रहा होगा कि सर अच्छा ये सारी चीजें जानी जाती है, ठीक है ना। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये वाला क्या होता है, ये वाला, ठीक है, देख पा रहे हैं आप यहाँ पे लॉक स्टाइल, यानी ये वाला जो हमारा पोर्शन है ये क्या है, लॉक स्टाइल है। इसी में लॉक को क्या किया जाता है, स्टैब्लिश किया जाता है, ठीक है। स्टिकिंग यहाँ पे बात करें यहाँ पे तो देखिए इसके जो अंदर वाला, इस जो हमारा जो सेक्शन है ये वाला वर्टिकल वाला, इसी के जस्ट ये वाला जो पोर्शन है इसी को हम क्या कहते हैं, स्टिकिंग के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं सर, ये जो वर्टिकल वाला मेंबर है इसके अंदर वाला ये वाला जो लाइन है ना, ये वाला भाग, ये वाला, इसी को हम किसके नाम से जानते हैं, स्टिकिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। बेसिक बेसिक यहाँ पे टर्म है जिसके बारे में आपको जानना पड़ेगा, ठीक है ना। civilengineering में या civil engineer as an engineer, आपको सिविल इंजीनियर ये सारे टर्म्स के बारे में जानना जरूरी है। चलिए अभी बेटा बस हम आपको एक ओवरव्यू यानी दे रहे हैं, बाकी एक एक चीज के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। अभी ये फिर आएगा टर्म, ये सारे टर्म फिर आएंगे और इनके बारे में फिर से बात होगी, ठीक है, और, और डिटेल में बात होगी। यहाँ पे बस आप लोगों को एक माइंड में हो जाए कि अच्छा सर आप टॉप रेल वगैरह बताए थे, नाम बताए थे, क्रॉस रेल क्या होता है, पैनल क्या होता है, ये बेसिक बेसिक बातों के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए टाइप ऑफ डोर, दरवाजे के प्रकार। दरवाजे बहुत सारे प्रकार के होते हैं, मटेरियल के आधार पे भी होते हैं और पर्पस यानी उपयोगिता के आधार पे भी होते हैं, ठीक है ना। जैसे आप लोग जानते हैं कि डिफरेंट टाइप्स के क्या होते हैं हमारे दरवाजे होते हैं। देखिए हमने क्या कहा कि दरवाजा मटेरियल के आधार पे वुड का हो सकता है, लकड़ी का हो सकता है, एल्युमिनियम का हो सकता है, इसके अलावा प्लाई का हो सकता है, मेटल सीट का हो सकता है, इसके अलावा भी ग्लेज यानी जो हमारा कांच होता है उसका हो सकता है। डिफरेंट टाइप्स के मटेरियल के आधार पे हो सकता है और उपयोगिता के आधार पे हम डिफरेंट टाइप्स के जो दरवाजे हैं उसको कहां-कहां अलग-अलग पर्पज के आधार पे इसको हम क्लासिफाई करेंगे कि डिफरेंट टाइप्स के जो डोर हैं, दरवाजे हैं, उनको यूज कहां करेंगे, ठीक है। पता चला कि हमें कॉमर्शियल बिल्डिंग है कोई, ठीक है ना, बहुत ज्यादा पब्लिक बिल्डिंग है, अब वहां पे हम घर में जो यूज होता है वो दरवाजा लगा रहे हैं तो वहां पे तो काम नहीं करेगा, ठीक है ना। तो डिफरेंट टाइप्स के डोर के आधार पे यानी डोर यानी मेटल और उपयोगिता के आधार पे हम यहाँ पे क्लासिफिकेशंस करने वाले हैं, समझते हैं। अगर बात करें यहाँ पे दरवाजे के प्रकार, दरवाजे के प्रकार, ठीक है, अगर बात करें यहाँ पे दरवाजे के प्रकार में, तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, सबसे पहले हम यहाँ पे क्लासिफिकेशंस करेंगे, देन हम यहाँ पे आगे प्रोसीड करेंगे, ठीक है ना। तो पुश्तैनी दरवाजे यानी लेज्ड डोर, ध्यान से समझेंगे, ये टाइप ऑफ डोर में क्या है, latched door, latched and braced door, framed latched and braced door. फिर बात करें panel door, panelled and glazed door, फिर ग्लेज्ड डोर, फ्लश डोर। फिर आगे बात करें folding door, collapsible door, rolling shutter door. फिर इसके बाद बात करें sliding door, revolving door, lowered door, swimming, swinging door के बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं वन बाय वन, ठीक है ना। तो ये बेसिक हमने किसके बारे में बताया, ये बेसिक हमने दरवाजे के बारे में बताया है, ठीक है ना। इतने टाइप्स के दरवाजे होते हैं। अब हम इसके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं वन बाय वन, क्योंकि ये सेमेस्टर में भी इंपॉर्टेंट है और आपके जो जेई होते हैं ना, जूनियर इंजीनियर के एग्जाम होते हैं, उसमें भी पूछा जाता है, ठीक है ना। पूछ देता है कि जहां पे पब्लिक बिल्डिंग है या कोई फैक्ट्री वगैरह होती है, कंडीशंस बना के दे देगा, तो वहां पे कौन सी हम दरवाजे का यूज करते हैं, तो आपको यहां से उसका आंसर भी पता चलने वाला है। और प्रीवियस ईयर में आपकी ये क्वेश्चन आया हुआ है और एक बार नहीं आया है, दस बार आया है। आप लोग उठा के चेक करेंगे, ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में दस बार पूछा गया है, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए अब बात आती है लेज डोर। सबसे पहले किसकी बात करेंगे, लेज डोर की, ठीक है ना, लेज डोर। अब अगर बात करें यहां पे लेज डोर की बात करें तो इस दरवाजे में एकल पल्ले यानी सिंगल प्लाई, देखिए जो दरवाजा का प्लाई है ना वो एक ही है, एक तो हो गया, ध्यान से समझेंगे। अगर बात करें, देखिए यहां पे क्या है, सिंगल प्लाई है ना, ठीक है, यानी यहां पे सिंगल पैनल है, एक सिंगल पैनल है, इसमें क्या है, दो वाला नहीं है, मतलब हम ऐसे करके इसको खोल नहीं रहे, मतलब यहाँ पे जो पैनल है वो एक ही पैनल है, पहली बात, ठीक है ना। तो यानी हम अगर बात करें यहाँ पे तो इस दरवाजे में एकल यानी सिंगल लीफ या सिंगल पल्ले का अधिक प्रयोग किया जाता है। यह कपाट लकड़ी के तख्तों बैटेंस को, यानी लकड़ी के जो तख्ते हैं आप देख पा रहे हैं, आप अगर देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे लकड़ी के क्या है, बैटेंस यहाँ पे यूज किए जाते हैं। एक एक चीज के बारे में बताएंगे अच्छे तरीके से, आपको यहाँ पे घबराने वाली कोई चीज नहीं है, हर एक टर्म्स के बारे में अच्छे से बात होगी, ठीक है ना। तो हमने क्या कहा कि लकड़ी के बैटेंस को जो पचहत्तर एम एम से, जो पचहत्तर एम एम से सौ एम एम चौड़े और 20 से 30 एम एम क्या होते हैं, मोटे होते हैं। जीभी झिर्री जोड़ द्वारा जोड़कर बनाया जाता है। इन ऊर्ध्वाधर तख्तों की मजबूती के लिए इनके पीछे दो या तीन क्षैतिज पट्टियां या लेज्ड उचित अंतराल पर लगाए जाते हैं। पुस्तावनों यानी जो लेज्ड है, लेज्ड के कारण यह पुस्तावनी दरवाजा लगाया जाता है। अब समझते हैं हमने क्या कहा, देखिए क्या हमने कहा, लेज्ड। लेज्ड क्या है यहाँ पे अगर आप समझेंगे तो सर हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये वाला जो मेंबर है ना, ये वाला, ये वाला मेंबर, ठीक है, कलर चेंज करते हैं। आप सर ये कह रहे हैं कि ये वाला जो मेंबर है ना हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल की बात नहीं कर रहे बेटा, हॉरिजॉन्टल, ये वाली जो हॉरिजॉन्टल मेंबर है ना ये, ठीक है ना, ये वाली जो हॉरिजॉन्टल मेंबर है, आप इसको क्या कह रहे हैं, इसी को क्या कह रहे हैं आप, लेज्ड कह रहे हैं। ध्यान से समझेंगे बेटा, देखिए जो ब्लैक से हमने मार्क किया हुआ है ना बेटा, इसी को हम क्या कहते हैं, लेज्ड कह रहे हैं सर। तो हमने ये कहा कि जितने भी आपके हॉरिजॉन्टल, ध्यान देंगे अभी हम ना हम ना इंक्लाइंड की बात कर रहे हैं, ना हम वर्टिकल की बात कर रहे हैं, हम सिर्फ और सिर्फ हॉरिजॉन्टल की बात कर रहे हैं। हम सिर्फ और सिर्फ किसकी बात कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टल की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने क्या कहा कि ये जो हॉरिजॉन्टल मेंबर है ना हमारे दरवाजे के हॉरिजॉन्टल, इसको हम क्या कहते हैं, इसी को लेज कहते हैं, ठीक है ना। तो हमने ये कहा कि ऐसा दरवाजा जिसमें डिफरेंट टाइप्स के वर्टिकल, ध्यान से समझेंगे, अब हमने कहा वर्टिकल, देख पा रहे हैं आप, डिफरेंट टाइप्स के वर्टिकल हम क्या कर रहे हैं, बेटेंस। देखिए बेटेंस का मतलब क्या है, ये जो मेंबर है ना बेटा, देखिए यहाँ पे इस तरीके से क्या है कि हमारे छोटे छोटे फ्रेम ये पल्ले लगे हुए हैं, ठीक है ना, इसको हम बेटन के नाम से जानते हैं। तो ये डिफरेंट टाइप्स के बेटेंस को जब आपस में कंबाइन करके हम क्या करते हैं, लेज लगा देते हैं, एक दो तीन इसके पीछे लगा दिए, तो इस तरीके से जो दरवाजे हमें देखने को मिलता है ना, इसी को हम लेज डोर के नाम से जानते हैं। सर लेज ये होता है कि जब इसमें हॉरिजॉन्टल हमारा क्या हो जाते हैं, मेंबर आ जाते हैं, ये जो हमारा देखने को मिल रहा है इसी को हम क्या क्या कहते हैं, इसी को हम लेज के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। ये ये और ये जो पार्ट है इसी को हम लेज के नाम से जानते हैं। तो ठीक है, तो समझ में आया बेटा कि लेज्ड डोर किसको कहते हैं। सर हम ये जान गए कि जो आप कह रहे हैं कि देखिए यहाँ पे ब्रेसेस की बात नहीं हो रही बेटा, दिमाग से निकाल देंगे क्योंकि इसके बारे में हम आगे बताएँगे, इसलिए मैं इसके बारे में अभी कुछ नहीं बोलूँगा। इस ब्रेसेस के बारे में हम अभी कुछ नहीं बात कर रहे हैं, ठीक है ना। हम केवल बात कर रहे हैं किसकी, हम लेज की बात कर रहे हैं और बेटेंस की बात कर रहे हैं, बस दो टर्म की बात कर रहे हैं। तो ये क्या है बेटा कि हॉरिजॉन्टल मेंबर ये जो हमारे हैं ना, ये इसी को हम क्या कह रहे हैं, अगर इस तरीके से स्ट्रक्चर अगर बन रहा है, ध्यान से समझेंगे, ये जो हमारा हॉरिजॉन्टल है बेटा, ये जो हमारा इंक्लाइंड है, इंक्लाइंड मेंबर है ना, इसको हटा दें, ध्यान से समझेंगे बेटा, अगर इस इंक्लाइंड मेंबर को हम हटा दें तो उसके बाद ये जो हमें देखने को मिलेगा वो बैटेंस, इसी को हम लेज्ड डोर के नाम से जानते हैं। हम अगर ऐसा दिखता है कहीं तो हम कहेंगे कि ये तो लेज्ड क्या है, दरवाजा है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। सेम यहाँ पे भी है, ठीक है ना, ये बेटेंस है बेटा, ये डिफरेंट टाइप्स की ये जो चौड़े चौड़े हैं ना, ये पट्टी ये वाली ऐसे, इसको हम क्या कह रहे हैं, इसी को बेटेंस बोल रहे हैं। और ये जो हमारी क्या है, ये हॉरिजॉन्टल मेंबर जो इसके ऊपर सपोर्टेड है इस तरीके से, इसको हम क्या कह रहे हैं, लेज कह रहे हैं, ठीक। चलिए अब आपको बात एक चीज आती है कि सर ये तो ठीक है, इसका यूज कहाँ करेंगे। एग्जाम में बेटा ये भी पूछ लिया जाता है कि बताइए कि कहाँ पे यूज करेंगे लेज डोर का। तो हमने ये कहा कि इसका जो यूज किया जाता है वो कहाँ किया जाता है, समझिए हमने क्या कहा कि इसका जो यूज किया जाता है यह एक साधारण तथा सस्ता दरवाजा है। आप देख पा रहे हैं ये सस्ता दरवाजा होता है जो निम्न स्तर के मकानों में, यानी जो निम्न स्तर के मकान होते हैं वो उसमें यूज किया जाता है। स्टोर रूम में यूज कर सकते हैं, या पशु बाड़ों यानी जहां पे पशु वगैरह बांधी जाती है वहां पे यूज करते हैं, या कोठरियों में लगाकर लगाया जाता है। इसके लिए स्थानीय सस्ती लकड़ी का प्रयोग की जाती है। यह एक कमजोर क्या है, दरवाजा है, ठीक है ना। तो ये क्या है, एक तरीके से कमजोर क्या है, पार्ट है या दरवाजा है, ठीक है ना, डोर है। तो ये हमारा क्या था, लेज्ड डोर। अब देखते हैं, ठीक है, यहां पे हमने इसके बारे में बात किया, ठीक है ना। अभी हम फिर इसी पे आएंगे क्योंकि दो दरवाजों को हमने क्या किया है, इसी में हम पढ़ने वाले हैं। चलिए, तो हमने क्या कहा लेज्ड डोर में बेटा, अगर बात करें लीज डोर में तो single leaf is used, single leaf use किया जाता है। हाँ, used more in this door. This door is made by joining wooden battens which are 75 mm to 100 mm wide and 20 mm to 30 mm thick by using tongue and groove joints. The to strengthen मजबूती के लिए these vertical planks two or more three horizontal strip or ledged are placed behind them at appropriate interval. Because of the ledge it is called ledged door. यानी इसमें लेज लगे होते हैं, इसीलिए इसको लेज्ड के नाम से, लेज डोर, डोर के नाम से जाना जाता है। चलिए, इसका जो यूज किया जाता है वो हाउसेस में, ठीक है ना, लो लेवल के हाउसेस में, स्टोर रूम में, एनिमल सेट्स में या हट्स में, लोकल चीप वुडन को हम यहाँ पे क्या करते हैं, यूज किया जाता है, ठीक है। तो एक बार बेटा कमेंट करके बताइए, क्या अभी समझ में आ रहा ना आपको, कहीं डाउट तो नहीं है ना कोई टर्म में, एक बार कमेंट करके बताते रहेंगे। चलिए, अब आता है लेज्ड एंड ब्रेस्ड डोर। अब देखिए यहां पे क्या था, इससे पहले वाले में सिर्फ लेज्ड यूज हुआ था, हुआ था ना, यानी वहां पे केवल हॉरिजॉन्टल मेंबर यूज हुआ था। ध्यान से समझेंगे, हमने क्या कहा, इससे पहले वाला जो हमारा दरवाजा था उसमें हमने क्या कहा था कि इसमें केवल क्या यूज हुआ था, लेज्ड, यानी ऐसा दरवाजा जिसमें क्या था, केवल हॉरिजॉन्टल मेंबर था, वहां पे ब्रेसेस, ब्रेसेस का मतलब ये जो इंक्लाइंड यानी जो तिरछा लगा हुआ है ये नहीं था। अगर हम तिरछा को भी जोड़ देंगे, ठीक है ना, ये हॉरिजॉन्टल मेंबर तो था ही, मतलब ये हॉरिजॉन्टल का मतलब हम क्या करें, लेज के साथ साथ जब हम दरवाजे में क्या लगा देते हैं, इस तरीके से इंक्लाइंड हम क्या करते हैं, ब्रेसेस लगा देते हैं। ये क्या है बेटा, ये हमारे ब्रेसेस हैं। ये क्या है, हम इसको कह रहे हैं ब्रेसेस, यानी ये क्या है, ब्रेसेस। ये हमारे ब्रेसेस हो गए और ये हमारे क्या हो गए, ये ये वाले मेंबर हमारे हो गए क्या, लेज। तो इसीलिए हम इसको क्या कर रहे हैं, लेज एंड ब्रेसेस डोर, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको क्या कर रहे हैं, लेज एंड ब्रेसेस डोर, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे लेज्ड एंड ब्रेस्ड डोर, जब दोनों यूज होगा, यहाँ पे टेक्निकल टर्म है बेटा, लेज्ड और, और ब्रेस दोनों को अगर हम कंबाइंड कर दें तो उससे जो डोर बनेगा वो क्या कहलाएगा, लेज्ड एंड ब्रेस्ड डोर कहलाएगा। चलिए बताएंगे बेटा आप सभी को, आप सभी बताइए समझ में आ रहा है? चलिए, साधारणतः पुस्तावनी का मतलब है बेटा लेज्ड दरवाजा अपने ही भार के कारण बाहरी मुक्त सिरों पर नीचे की ओर लटक जाता है। मतलब बेटा अगर बात करें किसकी, लेज्ड डोर की, लेज्ड डोर खुद के भार के कारण बेटा ना कुछ टाइम के बाद वो लटक जाता है। लटकने का मतलब क्या है कि जमीन का जो फर्श है ना उससे क्या होता है, घिसटने लगता है, यानी उसमें क्या है, ये उसमें टच हो जाता है फर्श से। तो उसको हम क्या करते हैं कि बाहर की ओर जब लटकता है ना तो इसको लटकने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसके मध्य तिरछे अवयव लगाए जाते हैं, ठीक है। यानी क्या लगाए जाते हैं, तिरछे अवयव लगाए जाते हैं, जिन्हें तान या ब्रेसेस यानी बंधनी के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। तो यानी इसका कहने का सेंस ये है कि यहाँ पे हम लेज्ड में जब ब्रेस को जोड़ देते हैं तो लेज्ड एंड ब्रेस डोर हमारा बन जाता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि सर ये जो आप दिखा रहे थे ये वाला, तो ये क्या है, ये दोनों को दोनों जो डोर हैं वो कौन से डोर हैं, तो हम कहेंगे यहाँ पे कि लेज्ड ब्रेस्ड डोर है। बेटा ध्यान देंगे, ये दोनों के दोनों डोर कैसे हैं, laced braced, laced and braced हमारे क्या है, डोर है। अगर ठीक है ना, अगर हम बात करें यहाँ पे कि सर लेज्ड क्या होगा, तो जब हम इस मेंबर को, इस मेंबर को हटा दें, यानी इसको और इसको, ये दोनों मेंबर को हटा दें या इसको और इसको हटा दें, उसके बाद जो हमारा दरवाजा होगा वो कैसा होगा, लेज्ड डोर हम उसको कहेंगे, ठीक है। चलिए, आप लोगों को आवाज नहीं आ रही क्या बेटा, कहां सो गए सब लोग? समझिए, लेज्ड एंड ब्रेस्ड डोर, साधारण पुस्तावनी दरवाजा अपने ही भार के कारण बाहरी मुक्त सिरों पर नीचे की ओर झुक जाता है और फर्श से टकराने लगता है। इस बाहर की ओर लटके लटकने के लिए, मतलब जो बाहर की तरफ लटक रहा है उसको हम रोकने के लिए क्या करते हैं, मध्य में यानी बीच में एक तिरछा अवयव यानी एलिमेंट लगाते हैं या कंपोनेंट लगाते हैं, जिन्हें तान या ब्रेसेस के नाम से जानते हैं। अतः यह पुश्तैनी बंधनी दरवाजा कहलाता है। इसका जो बेटा यूज किया जाता है, अगर बात करें इसकी यूजेस की, ध्यान से समझेंगे बेटा, अगर बात करें इसके यूजेस की तो इसका जो यूज किया जाता है, अगर हम बात करें इसके यूजेस की, ठीक है, तो इसका जो यूज किया जाता है वो कहाँ किया जाता है, जो हमारी यह दरवाजा साधारण पुश्तैनी दरवाजे से अधिक मजबूत होता है, क्योंकि इसमें क्या होते हैं बेटा, बीच में इंक्लाइंड कहें या तिरछे क्या होते हैं, ब्रेसेस लगे होते हैं, तो ये क्या होता है, पहले से मजबूत हो चुका है तथा बड़े पार्ट के लिए प्रयोग किया जाता है। यानी अगर बड़ा स्पान है, ठीक है ना, बड़ा दरवाजा बनाना है लंबा खासा, ठीक है ना, तो वहां पे हमें क्या करना पड़ेगा, वहां पे हम यूज कर सकते हैं किसका, laced and braced braces door का, ठीक है ना। चलिए, इसका प्रयोग कम लागत के मकानों में यानी रसोई घर, स्नान घर, लैट्रिन व स्टोर रूम आदि के दरवाजों के लिए किया जाता है, ठीक है। कम लागत के जो मकान होते हैं, ठीक है ना, तो वहां पे हम इसका यूज कर लेते हैं। चलिए, इसके बाद उसी का इंग्लिश वर्जन है बेटा, an ordinary laced door due to its own weight, यानी खुद के वेट के कारण, hangs downward at the outer free end and start hitting, ठीक है, slipping the floor. To prevent it from hanging outward, the oblique components are placed between the, ठीक है, पिलर, ठीक है ना, तो इसी को हम क्या कह रहे हैं, which is also called string और ब्रेसेस, hence it is called, ठीक है, पुश्तैनी, और यहाँ पे बात करें ब्रेसेस डोर। इसका जो यूज किया जाता है ये कहाँ पे यूज किया जाता है, जो चीप घर होते हैं उनके किचन्स में, बाथरूम में, लैट्रिन में, स्टोर रूम्स में, जहां पे लो कॉस्ट हाउसेस होते हैं वहां पे हम इसका प्रयोग करते हैं। चलिए, इसके बाद आता है फ्रेम। अब ध्यान से समझेंगे, ध्यान से समझेंगे बेटा, फ्रेम को भी जब हम ऐड कर देंगे, frame laced and braced door, ध्यान से समझेंगे, फ्रेम लेस्ड ब्रेस तीनों को मिलाते हैं, फ्रेम लेस्ड डोर। देखिए फ्रेम है, हाँ फ्रेम है, ये वाला है ना, ये वाला क्या है बेटा, फ्रेम, है ना। यहाँ पे देखिए फ्रेम दिखा रहा ना, फ्रेम, इसके बाद लिस्ट, लिस्ट भी है, इसके बाद ब्रेसेस भी है, ठीक है, तीनों है यहाँ पे। हमने यहाँ पे क्या कहा, फ्रेम, लिस्ट और बैटन तीनों है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे लिस्ट भी है, यानी ये वाला जो मेंबर था ये लिस्ट भी है, जो हॉरिजॉन्टल हमारा ब्रेसेस था ये भी है, इसके अलावा इसमें क्या है, इसके अलावा फ्रेम भी है, इसके अलावा यानी एक ये, एक ये, और अगर हम फ्रेम को भी कंसीडर करें इस तरीके से, अगर हम फ्रेम को भी ले लें तो अगर तीनों चीज हमें दिख रहा है तो हम उसको क्या कहेंगे, frame, frame, ledge and braces door. इसी को हम क्या कहेंगे, फ्रेम, लीज और ब्रेसेस डोर कहेंगे, ठीक है। चलिए, तो हमने क्या कहा, लीज एंड ये तो हो गया बेटा। हाँ देखिए अब बात करते हैं फ्रेम, लिस्ट, डोर, ठीक है। पुश्तैनी बंधनी दरवाजों को अधिक मजबूती देने के लिए, यानी यहाँ की किसकी बात हो रही है, जो हमारी क्या थी ब्रेस्ड, जो हमारी क्या थी लेस्ड ब्रेस्ड जो हमारी वॉल थी, उसी को हमने क्या किया, उसी में फ्रेम को ऐड कर दिया। लेस्ड ब्रेस्ड जो डोर थी उसमें हमने फ्रेम को भी कंसीडर किया है। तो इस तरीके से जो दरवाजा बन रहा है तीनों कंपोनेंट को मिलाने के बाद ऐसे दरवाजे को हम क्या कहते हैं, frame, glazed and braced door के नाम से जानते हैं, दरवाजे के नाम से जानते हैं, ठीक है। पुश्तैनी बंधनी दरवाजों को अधिक मजबूती व सुंदरता प्रदान प्रदान करने के लिए कपाट के चारों ओर फ्रेम लगा दिया जाता है, तब इनको फर्मेदार पुश्तैनी बंधनी दरवाजा कहा जाता है। यानी बैटेंस को फ्रेम की पट्टियों में खांचे काटकर फिट किया जाता है ताकि लकड़ी के सूखने पर जोड़ों में दरारें नजर ना आए। इसका यूज कहां पे होता है बेटा, इसका जो यूज किया जाता है ये एक मजबूत दरवाजा है, इसका जो होता है प्रयोग वो सस, सस्ते मकानों के लिए किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में कच्चे पक्के घरों के लिए यह दरवाजा इकोनॉमिकल या मितव्ययी रहता है, सस्ता रहता है। तो ये दरवाजा बेसिकली कच्चा पक्का जो घर होते हैं, ठीक है ना, सस्ता मकान है, वहां पे ये इकोनॉमिकल रहता है, हम इसको यूज कर सकते हैं इस दरवाजे को, ठीक है। एक बार कमेंट करके बताएंगे बेटा, समझ समझ में आ रहा है आप लोगों को कि मोबाइल खोल के सो रहे हो सभी लोग?
चलिए ठीक है, तो हमने यहाँ पे देख लिया कि हमने जब क्या किया, यहाँ पे लीज को भी लगा दिया, फिर हमने फ्रेम भी लगा दिया और यहाँ पे बैटेंस को, तीनों इस तरीके से जो अगर हमें हम देख रहे, देखने को मिल रही है दरवाजा, इस तरीके के दरवाजे को हम क्या कहते हैं सर, लीज्ड फ्रेम और बैटेंस दरवाजा कहते हैं। ठीक है, चलिए तो हमने यहां तक देख लिया। अब बात करते हैं to provide more strength and beauty to, ठीक है, लेस्ड, यहां पे बात करें हिंदी में ट्रांसलेट हो गया है, तो यहां पे क्या है था बेटा कि यहां पे, अ, पुश्तैनी बंधनी दरवाजा, a frame is placed around the door then it is called फर्मेदार पुश्तैनी बंधनी दरवाजा कहलाता है। बैटेंस, ठीक है, battens are fitted by cutting grooves in the frame strip so that, uh, that cracks do not appear in the joint when the wood dries. इसका जो यूज किया जाता है ये स्ट्रॉन्ग डोर होता है, जिसका प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, सस्ते घरों में किया जाता है। जैसे दरवाजे वगैरह इकोनॉमिकल पड़ता है, कच्चा और पक्का हाउसेस के लिए रूरल एरियाज में इसका ज्यादा यूज किया जाता है, ग्रामीण क्षेत्र में। ठीक है, चलिए पैनल डोर, पैनल डोर कैसा होता है पहले बात करते हैं। पैनल डोर देखिए, अब बात करते हैं किसकी, पैनल डोर की। पैनल डोर कैसा होता है समझते हैं। लकड़ी की ऊर्ध्वाधर व क्षैतिज पट्टियों का फ्रेम बनाकर, ध्यान देंगे, लकड़ी का वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल का फ्रेम बनाकर इसे कई भागों में विभाजित किया जाता है। ठीक है, फ्रेम के बीच जो खाली जगहें रह जाती है उसी को हम दिल्ला कहते हैं। मतलब किसकी बात हो रही है, पैनल की। देखिए देखिए यहाँ पे पैनल डोर क्या है, हमने क्या कहा कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल मेंबर्स में हम क्या करते हैं, डिफरेंट टाइप्स के पैनल को बनाते हैं। जैसे ये क्या है, पैनल डोर है। देखिए यहाँ पे है पैनल, यहाँ पे है पैनल, यहाँ पे पैनल है, फिर यहाँ पे पैनल है। तो ये कौन सा डोर है, हम कहेंगे सर ये तो पैनल डोर है। ठीक है ना, ये कौन सा डोर है, हम कहेंगे सर ये तो पैनल डोर है, क्योंकि हमने यहाँ पे पैनल्स को बनाया हुआ है। देख पा रहे हैं आप कि यहाँ पे ये बीच में जो डिजाइनिंग बनी हुई है ना, इसी को हम क्या कह रहे हैं, पैनल बन कह रहे हैं। तो ऐसा दरवाजा जहां पे इस तरीके से दरवाजे अगर देखने को मिलेंगे तो हम कहेंगे सर कि ये क्या है, पैनल डोर है। ठीक है ना, तो ये क्या हो गया हमारा, पैनल डोर हो गया। चलिए हर दरवाजे को आप लोगों ने कहीं ना कहीं जरूर देखा होगा, ठीक है। चलिए, हमने क्या कहा कि लकड़ी की ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज पट्टियों का फ्रेम बनाया जाता है। फ्रेम ही तो था, इसके कई भागों में विभाजित किया जाता है और जो फ्रेम के बीच में जो खाली जगह रह जाती है उसको दिल्ला कहा जाता है, जिसके अंदर लकड़ी के पैनल या पैनल लगा रगे, लगे रहते हैं। दिल्लों में लोहे की स्टाइल की चादर या प्लाई सीट भी लगाई जाती है। फ्रेम की खड़ी पट्टियों को ध्यान देंगे, फ्रेम की जो खड़ी पट्टियां होती हैं बेटा, फ्रेम है ना, जैसे दरवाजा है तो जितनी भी क्या है खड़ी पट्टियां, यानी जितनी भी वर्टिकल पट्टियां स्ट्रिप दिख रही थी ना, उसको हम किसके नाम से जानते हैं, स्टाइल के नाम से जानते हैं। सर उसको हम क्या कहते हैं, स्टाइल कहते हैं। और जो वर्टिकल स्पेसेस होती है ना, जितनी भी वर्टिकल पट्टियां बन रही थी, उसको हम किस नाम से जानते हैं, सर रेल के नाम से जानते हैं। यानी यहाँ पे हम यहाँ पे बात क्या कर रहे हैं, रेल और स्ट्रिप की, ठीक है। तो हमने क्या कहा था कि जितनी भी हॉरिजॉन्टल, जितनी भी हॉरिजॉन्टल पट्टियां बन रही हैं, ये हॉरिजॉन्टल, ये हॉरिजॉन्टल, ये हॉरिजॉन्टल, ठीक है ना, इसको किस नाम से जाना जाएगा, इसको रेल के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। और जितनी भी वर्टिकल, जितनी भी वर्टिकल पट्टियां बन रही हैं उसको किस नाम से जाना जाएगा, स्टाइल के नाम से जाना जाएगा। यानी सर ये वाली जो हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप बन रही है ना, ये, ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन और ये वाला जो पोर्शन होगा सर, ये जो वर्टिकल वाला मेंबर है, ये स्ट्रिप, इसको हम क्या कहेंगे, स्टाइल के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, आपके एग्जाम के ओरिएंटेड भी है। और आप बात मानिए एसएससी जेई में बहुत सारे सवाल, देखिए आप लोगों को लगता होगा ना कि जेई बहुत बड़ी चीज है, बहुत टफ सवाल पूछता होगा, बेटा वो सवाल पूछता है ना जिसको बच्चे हवा में लेते हैं, ठीक है, बाद में गलत करके आते हैं, कहते हैं बहुत टफ है। टफ नहीं है, आप ना उस उतने ध्यान से या उतने कंसंट्रेशन से आप पढ़ाई नहीं करते। जेई के क्वेश्चंस जो होते हैं बहुत बेसिक होते हैं, बहुत बेसिक, लेकिन होता क्या है कि बेसिक को पढ़ता कौन है, ठीक है ना, नहीं पढ़ते, ध्यान ही नहीं देते, सर हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना, थ्योरी है बाद में पढ़ के पास हो जाएँगे, थ्योरी ही तो है, वन नाइट फाइट करेंगे डिप्लोमा में तो वैसे भी वन नाइट फाइट ज्यादा चलता है, तो सर फालतू कौन क्लास लेगा बेटा, जेई नहीं बन पाओगे जूनियर इंजीनियर, जहाँ तक हो ना निपट के बिल्कुल समेट के रह जाओगे डिप्लोमा तक, डिप्लोमा के बाद कभी नहीं आगे बढ़ पाओगे। ट्रेन में घर में जाओगे ना, जब कोई पूछ देगा कि बताओ स्टाइल और रेल क्या होता है, नहीं बता पाओगे, ठीक है ना। अब कोई बड़ी चीज तो है नहीं, लेकिन हमने तो ध्यान ही नहीं दिया। जेई में पूछ देगा कि बताओ स्टाइल किसको कहते हैं, सर पता नहीं स्टाइल, स्टाइल तो हम मार रहे थे एक दिन एग्जाम के एक दिन पहले, चार बाइक आई है हमारी, ये यही डिफरेंस होता है एक पढ़ने वाले बच्चे में और एक न पढ़ने वाले बच्चे में, ठीक है ना। वो छोटी-छोटी चीजों से क्या होता है, अपने नॉलेज को बूस्ट कर लेता है। और जो नहीं पढ़ने वाले होते हैं, वन नाइट पढ़ेंगे, थ्योरी है, पास हो जाएँगे, कोई मतलब का है नहीं। चलिए पैनल, ठीक है। तो हमने क्या कहा कि फ्रेम की जितनी भी क्या है बेटा, हमने यहां पे कहा कि जितनी भी क्या है फ्रेम की खड़ी पट्टियां हैं उनको स्टाइल के नाम से जाना जाता है, और जितनी भी हॉरिजॉन्टल पट्टियां हैं ना उसको किस नाम से जाना जाता है सर, उसको रेल के नाम से जानते हैं। ऊपरी तथा तली की क्षैतिज पट्टियां रेल के अतिरिक्त फर्श से सत्तर से ले, अ, सत्तर से लेके 85 यानी 85 सेंटीमीटर की ऊंचाई पर एक और छत्तीस, क्षैतिज पट्टी लगाई जाती है, जिसे ताला पट्टी यानी लॉक रेल कहते हैं। ध्यान देंगे बेटा, जिसको क्या कहते हैं, लॉक रेल कहते हैं। हमने दिखाया था ना आपको, देखिए यहां यहीं पे तो लॉक रहता है, आप लोगों के घर में भी यहीं पे क्या होता है, तो यानी यहां से अगर बात करें तो 70 से लेके 85 सेंटीमीटर ऊपर यहां पे क्या किया जाता है, लॉक को लगाया जाता है, ठीक है ना, ताकि क्या है हमारी दरवाजे से हमारी रूम की सिक्योरिटी बनी रहती है, लॉक कर देंगे तो कोई जाएगा नहीं, ठीक है ना। तो ये हमें फायदा हो जाता है। तो ये 70 से लेके 85 सेंटीमीटर तक क्या होता है, फ्रॉम बॉटम हम इसकी हाइट को रखते हैं जनरली। चलिए इसका जो यूज किया जाता है बेटा, यह टिकाऊ होता है, मजबूत होता है, देखने में बढ़िया होता है, देखने वाला दरवाजा है। दरवाजे का जो प्रयोग है वो रेसिडेंशियल यानी हम अपने पर्सनल यूज के लिए या फिर पब्लिक बिल्डिंग जितनी भी होती हैं वहां पे हम इसको यूज करते हैं। एकांतता दृष्टि से यह दरवाजा उत्तम है क्योंकि इसके पूरे भाग पर ठोस पैनल लगे होते हैं, ठीक है बेटा। तो ये कहाँ पे रेसिडेंशियल यूज होता है और पब्लिक बिल्डिंग जितनी भी होती है, बैंक हो गया या फिर जैसे बैंक हो गया, कोई मॉल हो गया या कुछ जितनी भी पब्लिक बिल्डिंग है, रेलवेज हो गया या बस रोडवेज वगैरह हो गया, तो वहां पे इन सारी को क्या होता है कि ये जो पैनल डोर है ना, ये देखने को हमें मिलता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। By making a frame of vertical and horizontal strips of wood, it is divided into several parts. The empty spaces left between the frame are called, ठीक है बेटा, called Voids inside the wooden panel stile placed the called iron steel sheets or ply sheets are also installed in the wall. The vertical bar of the frame are called stile and the horizontal bar is called rail. ठीक है, in addition to the upper and lower horizontal rail, another horizontal rail is placed at the height of 70 to 85 centimeter from the floor, which is also called lock rail के नाम से हम इसका, इसके हम जानते हैं। ठीक है, और जो हमने बताया कि पैनल डोर का प्रयोग हम पब्लिक बिल्डिंग में as well as residential building में हम इसका यूज कर लेते हैं। देखिए ग्लास डोर, अब देखिए ग्लास का मतलब क्या है, कांच, मतलब शीशा की बात हो रही है, ठीक है ना। तो अब अगर हम बात करें यहाँ पे कि जब दरवाजे के पल्लों के अंदर ध्यान देंगे, जो दरवाजा का क्या है पल्ला है या फ्रेम जो है, उसके अंदर हम क्या करते हैं, पूरा का पूरा शीशा लगा देते हैं। कैसे, ये देखिए, अगर बात करें यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे क्या है, फ्रेम है, ठीक है, ये फ्रेम है, आप देख पा रहे हैं ना, ये फ्रेम है इस तरीके से। अब इस फ्रेम में हमने पूरा शीशा लगा दिया हुआ है, ट्रांसपेरेंट। ये क्या है, टोटल का टोटल ये क्या है, शीशा लगा दिया है। तो इस तरह के जो दर, दरवाजे होते हैं इसको हम ग्लास क्या बोलते हैं, कांच दरवाजा कहते हैं, ठीक है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, ग्लास डोर के नाम से जानते हैं। मतलब क्या है कि जब हम फर्म, जब हम फ्रेम में, ठीक है, जब हम फ्रेम में शीशे को क्या करते हैं, फिट कर देते हैं, तो उससे जो दरवाजा बन जाता है हमारा, वही हमारा क्या होता है, ग्लेस डोर के नाम से उसको हम जानते हैं। चलिए, जब दरवाजे के पल्ले के अंदर पूरे भाग में कांच लगा रहता है तो इसे कांचित दरवाजा या फिर ग्लास डोर के नाम से जानते हैं। यह कांच के दरवाजे होटल में, शोरूम में, वॉच टावर में, डाक बंगलों में तथा प्रबंधकों यानी मैनेजर्स के कक्ष में लगाए जाते हैं। यह दरवाजा देखने में अत्यंत सुंदर लगता है, बढ़िया लगता है, ठीक है ना, और कमरे में प्रकाश को आने देता है। इसको संधार दरवाजा यानी सैस डोर भी कहते हैं। बेटा ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कांचित दरवाजा एक महँगा कपाट है, दरवाजा है, इसकी पर्याप्त देखभाल करनी पड़ती है क्योंकि तनिक भी अगर लापरवाही होती है तो कांच टूट सकता है और इसलिए इसे उच्च श्रेणी के भवनों में ही लगाना चाहिए। जो हाई क्लास बिल्डिंग है, ठीक है ना, वहीं पे इसका यूज करते हैं। देखभाली करना इसका बहुत जरूरी होता है। बहुत ही इसको आसानी से हम क्या करते हैं यूज। अगर मान लीजिए ऐसी कोई बिल्डिंग है जहां पे पब्लिक का आना जाना बहुत ज़्यादा है, बहुत रिस्की अगर है, तो वहां पे हम इस दरवाजे को यूज नहीं करेंगे, ठीक है ना। हाई क्लास बिल्डिंग अगर है तो वहां पे इसका यूज हम करते हैं, ठीक है। चलिए, ये हम लोगों ने बात किया किसकी, यहाँ पे ग्लेज्ड डोर कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है, ग्लेज डोर, ठीक है। फिर हमने कहा when the entire inside of the door leaf is covered with glass it is called a glass door. Glass door are install किया जाता है होटल में, शोरूम में, मैनेजर्स रूम में, गेस्ट हाउस में, वॉच टावर्स में। और ये देखने में कैसा होता है, ब्यूटीफुल दिखता है, अच्छा दिखता है, ठीक है। और ये अलाउ करता है लाइट को अंदर आ सकता है। And it is also called sash door, यानी इसको हम सैश डोर के नाम से भी जानते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। A glass door is an expensive door, ये महँगा डोर होता है। Adequate cares has to be taken, यानी पर्याप्त हमें केयर करना पड़ता है, because there is a dangers of the glass breaking due to a little careness, ठीक है, carelessness. Therefore it should be install only in high class building. तो यहां तक हम लोगों ने देखा कि इसकी ग्लेस डोर की बात किया। अब नेक्स्ट डोर की बात करते हैं। नेक्स्ट डोर की अगर हम बात करें बेटा, ग्लास डोर हो गया, अब फ्लैश फ्लश डोर की बात करते हैं, ठीक है। फ्लश दरवाजे के भीतर सस्ती व घटिया लकड़ी के बैटेंस, बेटा आपने देखा ना बैटेंस किसको कहते हैं, यहाँ पे क्या होती है कि इसमें सस्ती और घटिया लकड़ी के बैटेंस पास पास में रखा जाता है और उसके ऊपर, ध्यान से समझेंगे, यही जो फ्लश डोर है ना बेटा बहुत ज्यादा यूज किया जाता है प्रेजेंट टाइम में। तो हमने क्या कहा कि फ्लश दरवाजे के भीतर सस्ती व घटिया लकड़ी के बैटेंस को पास पास रखा जाता है और इसके ऊपर और नीचे फलकों पर जो जो ये क्या है, ये तो हमारे क्या है घटिया किस्म के हैं, इनके ऊपर नीचे क्या होता है, एक उचित मोटाई की अच्छे क्वालिटी की प्लाईवुड सीट को को क्या किया जाता है, ग्लू किया जाता है, मतलब उसको चिपकाया जाता है दोनों को रख के, और उसके बाद उसको क्या किया जाता है, कंप्रेस किया जाता है मशीन के द्वारा। फिर उसको क्या किया जाता है, कंप्रेस किया जाता है मशीन के द्वारा। किनारों को टूटने से बचाने के लिए पल्लों के तार के चारों तरफ अच्छी मजबूत लकड़ी का किनारा यानी एजिंग स्ट्रिप भी लगाई जाती है, ठीक है ना। तो इस, इस तरीके से कर देते हैं ताकि एजेज क्या है, किनारे फैले ना, तो वहां पे स्ट्रिपिंग कर दी जाती है। और इस जो पल्ले है यानी जो फ्लश डोर है, इसकी जो थिकनेस रखी जाती है मोटाई, वो 25 एम एम से लेके कितनी रखी जाती है, 35 एम एम तक रखी जाती है। इसका जो यूज हो रहा है आज के समय में, ये हाई श्रेणी के आवासीय भवनों में, बंगलों में, दफ्तरों में, कॉलेजों में, अस्पतालों में, व्यावसायिक केंद्रों में, होटलों में तथा अन्य महत्वपूर्ण भवनों में फिट किए जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसका यूज किया जाता है। देखने में कैसा होता है अगर बात करें तो देख लीजिए, ठीक है ना, मल्टीपल यहाँ पे आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप्स के कौन से डोर, फ्लश डोर, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं आप डिफरेंट टाइप्स के फ्लश डोर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। यही तो ज्यादा यूज हो रहा है इस तरीके का दरवाजा जितनी भी है ना आज के टाइम में, सजावटी के रूप में घर को बढ़िया दिखे तो हम जो अब मार्केट से लेके आते हैं ना, यही सब दरवाजा लेके आते हैं आज के टाइम में। और ये दरवाजे क्या होते हैं, बहुत ही ऑर्नामेंटल होते हैं, मतलब कह सकते हैं ब्यूटीफुल होते हैं, जो घर की सजावटी में भी बहुत हेल्पफुल करते हैं, आपके टाइल्स से भी मैच करते हैं। और इसके अलावा ये क्या होते हैं, सस्ते भी होते हैं, चीप भी होते हैं, बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं होते हैं। तो ये हमारा प्रेजेंट टाइम के पैटर्न पे यूज हो रहा है, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स की क्या किया, यहाँ पे बात किया डोर के बारे में, ठीक है ना, उसको उपयोगिता के बारे में भी देखा हम लोगों ने। एंड हमने ये भी देखा कि जो डोर है वो डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में डिफरेंट डिफरेंट जगह पे यूज किए जाते हैं। हमें ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका क्या कंडीशंस है, उस कंडीशंस के अकॉर्डिंग, सिचुएशंस के अकॉर्डिंग हम क्या करने वाले हैं। जितने भी हमारे टाइप्स ऑफ डोर हैं उसमें से हम उसको सूटेबल जो भी होगा वहां पे यूज करते हैं एज एन इंजीनियर, ठीक है। तो आप लोगों को मजा आया आज के लेक्चर्स में, एक बार थम्स अप करके बताइएगा बेटा, मजा आया आप लोगों को, सीखने को कुछ मिला, एक बार बताएंगे फटाफट, देन क्लास को ओवर करते हैं बेटा, फटाफट बताएंगे बेटा, मजा आया? आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा आज की जितनी भी टर्म्स हैं, और डेफिनेटली आप लोगों ने एंजॉय किया होगा, ठीक है। ओके ओके, चलिए चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, चलिए चलिए, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए, क्लास लेने के लिए और मेरा मोटिवेशंस को बढ़ाने के लिए आप सभी का पुनः बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग ऐसे ही पढ़ाई करते रहें और अपने जीवन में, अपने जीवन के जो भी गोल हैं उसको अचीव करने में इसी तरह से निरंतर कॉन्टिन्यूअस आप मेहनत करते रहें और आपको लक्ष्य जो भी होगा वो डेफिनेटली आपकी जो ड्रीम होगी वो कम ट्रू हो जाएगी एक दिन डेफिनेटली, अगर आप इसी तरह से डेडिकेशंस के साथ अगर क्लास लेते रहेंगे और आप क्लासेस के अलावा सेल्फ स्टडी भी अगर आप कर रहे हैं, वो बहुत ज़रूरी भी है, तो डेफिनेटली बहुत कुछ अच्छा आपके लाइफ में होने वाला है अपकमिंग आने वाले महीनों या ईयर्स में। तो बहुत बहुत धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।